नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? Beautiful Success story लेकर के आई हूँ। ये सक्सेस स्टोरी में इन्होंने अपना नाम देने के लिए मना किया है, लेकिन इन्होंने Gratitude के अंदर जो लिखा था और Scripting की थी इन्होंने, एज़ it is Manifest हो गया है। इनको कुछ टाइम चाहिए था, मतलब इनकी जो शादी हो रही थी ना, मैं पढ़ देती हूँ सक्सेस स्टोरी, उसके बाद में बताती हूँ, ठीक है? हेलो दीदी, मैं अपनी Gratitude की और Scripting की सक्सेस स्टोरी आप सबके साथ में शेयर करना चाहती हूँ। प्लीज़ आप मेरी सक्सेस स्टोरी अपने चैनल पर ज़रूर शेयर करना, मेरा नाम शेयर मत करना। Thank you so much. मैंने अपने Gratitude जर्नल के अंदर अपनी शादी को छः महीने पोस्टपोन करने के लिए कहा था। एक्चुअली मेरे जो पार्टनर हैं वो बहुत ही अच्छे हैं और मेरी शादी अरेंज मैरिज थी, उनसे फ़िक्स हो गई थी। लेकिन शादी की डॉट जो डेट आई थी वो छः महीने पहले आई थी और मेरा इसी छः महीने के बीच में एक रिज़ल्ट आना था। उसके बाद में मेरी जॉब में मेरा प्रमोशन और भी बहुत सारी चीज़ें थी जो मेरे इस एक एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के ऊपर डिपेंड करती थी। लेकिन मेरे घर वाले भी नहीं रुक रहे थे और उनकी फैमिली से भी वो लोग नहीं मान रहे थे और मेरे पार्टनर और मेरे बीच में इस बात को लेकर बहुत बार बहस हो गई थी। इसलिए मैंने बिल्कुल चुप होना ही अपने आप को सही समझ लिया और मैंने Gratitude में ये लिखना शुरू किया कि मेरे पार्टनर खुद ही सिक्स मंथ के बाद शादी के लिए बोल रहे हैं और मैंने Scripting भी की थी जिसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में लिखा था कि मेरे पार्टनर ने मुझे कॉल किया है और उन्होंने मुझे कहा है कि यार छः महीने तक अ, बहुत सारी चीज़ें हैं मेरी लाइफ में और भी बहुत कुछ ऐसा आ गया है जो मेरे बिज़नेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो क्या हम छः महीने तक रुक सकते हैं? अब मैं नहीं पूछती हूँ, वो पूछते हैं शादी के टाइम को आगे बढ़ाने के लिए और हम दोनों के बीच में और भी बहुत ज़्यादा प्यार बढ़ गया है और उधर से मेरा जो रिज़ल्ट आया है वो भी पॉजिटिव आया है। इस तरह से मैंने पूरी Scripting की थी और मैं बीच-बीच में Gratitude में भी लिख देती थी। फिर हम दोनों के बीच एक बहुत बड़ी लड़ाई हो गई और अब ऐसे लग रहा था अब तो कोई भी नहीं मानेगा और शादी की डेट जैसे-जैसे करके पास आती जा रही थी, मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती जा रही थी। सिर्फ दो महीने भी नहीं बचे थे और अब शादी होने ही वाली थी। अब मैंने सोचा कि इस लड़ाई के बाद मैं अपने पार्टनर को नहीं कुछ भी कहने वाली हूँ। ये मैंने पहले भी सोचा था, लेकिन फिर से उसी बात पर लड़ाई हो गई और हम दोनों के बीच में इतना ज़्यादा बड़ा झगड़ा हो गया कि हम दोनों की बातचीत भी बंद हो गई। पर शादी की डेट वैसी के वैसी ही थी। हम दोनों के बीच में प्यार बहुत ज़्यादा है और फिर हम दोनों ने एक दूसरे से ना बात करने का ही डिसीजन लिया। अक्सर यही होता था जब भी हमारी लड़ाई होती थी तो ज़्यादातर मैं ही जाती थी, पर बहुत बार मेरे पार्टनर भी आ जाते थे, पर ज़्यादातर ये मेरी तरफ से होता था। इस बार मैंने सोचा नहीं, मैं अच्छे से Manifest करके इसे छोड़ देती हूँ और उस लड़ाई के बाद मैंने Manifest करके पूरा छोड़ दिया। मेरे पास में करीब 20 दिन बाद मेरे पार्टनर का कॉल आया और उन्होंने कहा बहुत अर्जेंट बात करनी है, मेरे एक बिज़नेस के लिए एक सेटअप डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है और बीच में एक पार्टनर छोड़ करके भाग गया है, मैं बीच में फंस गया हूँ और ये 2 महीने में होना इम्पॉसिबल है। क्या तुम इतना सपोर्ट कर सकती हो कि हम अगर अब भी शादी ना करके 1 साल के बाद शादी करें तो क्या ऐसा हो सकता है? मैंने उनको कहा नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी, ना अपनी फैमिली में बोलूँगी, ना अप-, आपकी फैमिली में बोलूँगी। आपको बोलना है तो आप बोलो, मैं नहीं बोलूँगी, क्योंकि अब मैं 2 महीने बाद भी शादी करने के लिए रेडी हूँ। पर मेरे पार्टनर रेडी नहीं थे क्योंकि उनका बहुत ज़्यादा लॉस भी हो गया था और एक पार्टनर उनके काफ़ी सारे पैसे का नुकसान करके भाग गया था। अब दूसरा सेटअप उन्हें जमाने के लिए टाइम चाहिए था। अब ये हुआ कि उन्होंने खुद ही मेरे परिवार में बात करी और मेरे परिवार में इस बात को लेके थोड़ा-सा तनाव हो गया, लेकिन फिर भी सब लोग मान गए। फिर मेरे पार्टनर और मेरे बीच में बात होनी शुरू हो गई और अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई। मैंने same to same Manifest कर लिया, लेकिन मैं अपने पार्टनर के लिए ज़रा सा भी कुछ नेगेटिव नहीं चाहती थी, पर शायद यूनिवर्स को यही ऐसे ही प्लान करना पड़ा मेरी वजह से। पर अब मेरे पार्टनर जो कर रहे हैं उसमें उनके ग्रोथ होने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो यूनिवर्स ने थोड़ा सा गिरा के बहुत ऊपर उठाने की सोच रखी है। Thank you so much. हाँ, thank you so much यार, आपकी सक्सेस स्टोरी तो बहुत अच्छी लगी मुझे। अ, इनके अ, आप समझ ही गए ना सक्सेस स्टोरी, इसीलिए मैं स्टार्टिंग में मेरे को लगा मैं क्यों समझाऊँ यार, सक्सेस स्टोरी में इन्होंने लिखा ही हुआ है। तो जो डेट थी ना शादी की वो 2 महीने के बाद थी, लेकिन इनके एक एग्ज़ाम का रिजल्ट आना था जिस पर इनके जॉब के आगे की चीज़ें टिकी हुई थी। तो ये सोच रहे थे कि 6 महीने मिल जाएँ और वो चीज़ें हो जाएँ फिर शादी हो जाए, लेकिन कोई भी नहीं मान रहा था। पर इन्होंने आराम से Gratitude किया और Scripting की, पर उसी बात पे बार-बार पार्टनर से लड़ाई होती थी, तो इन्होंने सोचा अब इस टॉपिक को डिस्कस ही नहीं करेंगे। एंड 20 डेज़ के गैप के बाद, मतलब इन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। ये हर बार मनाने जाते थे, इस बार ये मनाने भी नहीं गए और Manifest हो गया। <laughs> यार बहुत अच्छी सक्सेस स्टोरी थी। अब आप लोग लेट मत करिएगा, अब जो भी आपके पार्टनर के साथ टाइम डिसाइड होता है आप आराम से शादी कीजिए और खूब इंजॉय कीजिए अपनी नई जॉब, अपने प्रमोशन, आपकी जो भी चीज़ें थी वो इन्होंने काफ़ी क्लियर करके इसमें नहीं लिखा है जॉब के बारे में, इसलिए मैं बता भी नहीं सकती हूँ। उन सारी चीज़ों को एंजॉय कीजिए और अपनी शादीशुदा लाइफ को भी खूब एंजॉय कीजिए। कंग्रेचुलेशंस। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you all, tata.